बच्चों, आज हम लघु कथा के विषय में जानेंगे कि लघु कथा किसे कहते हैं। लघु का अर्थ होता है संक्षिप्त, थोड़ा, और कथा का अर्थ होता है कहानी। तो हम इसे कहानी भी कह सकते हैं, छोटी कहानी। तो लघु कथा क्या है कि जीवन की किसी एक घटना के रोचक, रोचक मतलब रोमांचक वर्णन को कहानी कहते हैं। जैसे कि आपके जीवन में कोई ऐसी एक घटना घटी है और वो आपके लिए बहुत ही रोचक है, इंटरेस्टिंग है, तो आप उसे सुनाना चाहते हैं। तो इस तरह की जो घटना है वो लघु कथा उसे कहा जाता है। आगे इसमें जो ये आपके 5 अंक की आती है, इसमें आपके लिए विकल्प होते हैं। आपको अपनी इच्छा से कोई भी एक विकल्प चुन करके आपको उस पर ये लघु कथा लिखनी होती है और वो 100 से 120 शब्दों में लिखनी है। इस प्रश्न में बिंदुओं के आधार पर शीर्षक सहित आपको लघु कथा का निर्माण करना है, जिसमें आपको उसका मुख्य शीर्षक भी बताना है और जो बिंदु दिए हुए हैं उन बिंदुओं के आधार पर ही आपको उस लघु कथा का निर्माण करना है। जैसे कहानी से संबंधित कुछ मुख्य मुद्दे दिए दे करके आपसे कहानी लिखने के लिए बोला जाएगा। उससे संबंधित कुछ पंक्तियां भी दी जा सकती हैं कि इस पर आप लघु कथा का निर्माण कीजिए। Laghu Katha Lekhan के जो दौरान जब हम लघु कथा लिखते हैं तो हमें क्या क्या ध्यान रखने योग्य बातें हैं उन्हें हम यहाँ देखेंगे कि बिंदुओं के आधार पर ही कहानी का विस्तार करना है। कहानी में विभिन्न घटनाओं और प्रसंगों को संक्षिप्त रूप में लिखना चाहिए, न कि अधिक संक्षिप्त भी नहीं होना चाहिए और ना अनावश्यक रूप से अधिक उसको कहानी को हमें बढ़ाना है। कहानी की भाषा सरल और स्वाभाविक होनी चाहिए तथा प्रभावशाली होनी चाहिए और कठिन शब्दों का <coughs> लंबे वाक्यों का प्रयोग हमें नहीं करना है।
कहानी का आरंभ आकर्षक होना चाहिए, जिससे कहानी पढ़ने वाले का मन उसे पढ़ने में लगा रहे और उसे ध्यान से वो पढ़े। कहानी को प्रभावशाली और रोचक बनाने के लिए आप मुहावरों और लोकोक्तियों का भी प्रयोग कर सकते हैं। कहानी को उपयुक्त एवं आकर्षक शीर्षक देना आवश्यक है, जो कि मतलब आप कहानी लिख रहे हो तो उसका शीर्षक, उचित शीर्षक क्या हो सकता है, तो वो आपको लिखना है। कहानी हमेशा भूतकाल में ही लिखी जानी चाहिए। कहानी का तो यहाँ पर देखो ये बताया कि कहानी को भूतकाल में लिखना है, ऐसा नहीं कि आप उसे वर्तमान में या फिर उसमें भविष्य काल में लिखेंगे। कहानी को आपको भूतकाल में ही लिखना है। जो कहानी है जैसे कि हो रहा था, था, थी, थे का इसका प्रयोग किया जाता है। कहानी का अति सुंदर ढंग से उसे उसकी एंडिंग करनी है, उसे पूर्ण करना है। अंत में कहानी से हमें क्या सीख मिली, क्या शिक्षा मिली, इसे हमें संक्षिप्त में एक मैसेज भी उस कहानी का देना है कि हमें उस कहानी को पढ़ कर के हमें क्या सीख मिलती है, क्या शिक्षा मिलती है। अगर अच्छी सीख मिली है तो उसे भी हमें अपने जीवन में लागू करना चाहिए। अब यहाँ पर ये उदाहरण दिए हुए हैं। नीचे दिए गए प्रस्थान बिंदुओं के आधार पर आपको शीर्षक, उसका शीर्षक भी लिखना है। स्टार्टिंग से आपको शीर्षक लिखोगे उसमें और उसके साथ ही लघु कथा का निर्माण करना है। अब यहाँ ये पॉइंट्स दिए हुए हैं, यहाँ बुलेट बना करके ये आपको बताया गया है कि राम और रोहन दोनों सहपाठी थे। राम खेल कूद में तेज था और रोहन पढ़ाई में अव्वल था। मतलब राम जो है वो तो खेलने में अच्छा है और रोहन पढ़ाई में अच्छा है। और ये तीसरा आ गया हमारा, खेल के दौरान राम हमेशा रोहन को पछाड़ देता। तो आपका एक नंबर ये होगा, सेकंड और ये थर्ड नंबर। इसके बाद ये फोर्थ नंबर है, राम विद्यालय का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया तथा रोहन ने सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी का पुरस्कार हासिल किया। तो यहाँ जो रोहन है वो पढ़ाई में अच्छा है और राम खिलाड़ी है, वो खेलने में अच्छा है। फिर है ये फिफ्थ नंबर, जीवन यात्रा में आगे बढ़ते हुए दोनों अपने अपने क्षेत्र में सफल हुए। एक तो अच्छा खेल प्रशिक्षक बन गया और दूसरा पढ़ाई में अच्छा था, तो वो आगे क्या देखते हैं क्या बनता है। ये 6 नंबर है। रोहन जिलाधिकारी होकर उसी जिले में आ गया, जिलाधिकारी बन के, जिसमें राम खेल प्रशिक्षक था। और ये 7 नंबर, दोनों एक खेल कार्यक्रम के दौरान मिले। अब दोनों का मिलना हुआ यहाँ पर, और रोहन ने राम को उसकी जीत पर बधाई दी। राम ने रोहन से कहा कि आज तो तुम्हारी ही जीत हुई है। अब इस तरह इसी पर ये लघु कथा का निर्माण किया गया है। तो यहाँ देखिए, राम और रोहन यहाँ दोनों आ गए। राम और रोहन दोनों एक ही कक्षा में पढ़ते थे। राम खेलकूद में निपुण था, तो राम तो खेलकूद में निपुण था और रोहन पढ़ाई में अव्वल था, ये पढ़ाई में आगे था। खेल के दौरान राम हमेशा रोहन को पछाड़ देता था। मतलब जो रोहन था, जो पढ़ने में तो अच्छा था लेकिन वो खेल में पीछे था, तो वो उसको राम रोहन को पछाड़ देता था, हरा देता था। तो इस तरह ये दोनों ही मतलब अपने अपने काम में बहुत ही अच्छे थे। कहते हैं ना कि हमें कोई भी एक चीज़ लेनी चाहिए, चाहे वो खेल हो या पढ़ाई हो या किसी भी क्षेत्र में हम जाते हैं, तो उसमें हमें अपना मतलब सर्वश्रेष्ठ देना चाहिए, अच्छा करने की कोशिश करनी चाहिए। आगे रोहन भी हंसते हुए मैदान से बाहर आ जाता क्योंकि वो हार जाता था और राम जीत जाता था। उस दिन विद्यालय का वार्षिकोत्सव था, जो साल में जो उत्सव होता है वो उत्सव था, तो सारा हॉल जो खचाखच भरा हुआ था। रोहन को विद्यालय के सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी का पुरस्कार मिल गया क्योंकि वो पढ़ने में अच्छा था, और राम को सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का, क्योंकि वो खेलने में उसकी अधिक रुचि थी और वो उसमें अच्छा करता भी था। क्योंकि चाहे वो खेल हो या विद्या अर्जित करना हो, अर्जन करना हो, तो हमें मेहनत किसी भी क्षेत्र में जाएं मेहनत तो करनी है। तो वो खेल में अच्छी मेहनत करता था और वो पढ़ने में अच्छी मेहनत करता था। दोनों ही अपने अपने क्षेत्र में उत्तम थे। वार्षिकोत्सव के बाद दोनों सहपाठी एक दूसरे से बिछुड़ गए। अब जब वहाँ से वो निकल गए और दोनों का मतलब मिलना नहीं हुआ और वो बिछुड़ गए थे। राम ने अपनी खेल कूद की प्रतिभा को खेलकूद की प्रतिभा के दम पर खेल प्रशिक्षक का पद हासिल कर लिया। और उधर रोहन ने IAS प्रतियोगिता की बेहतर तैयारी करके जिला अधिकारी का पद ग्रहण कर लिया। वो पढ़ाई में अच्छा था ही पहले से ही, और वो खेल में अच्छा था। उसके बाद खेल दिवस का अवसर था। कार्यक्रम का आयोजन राम ने ही किया था, क्योंकि राम खेल प्रशिक्षक था। मुख्य अतिथि के रूप में जिला अधिकारी को बुलाया था। खेल की समाप्ति के बाद पुरस्कार वितरण प्रारंभ हुआ। जब खेल समाप्ति हुई तो पुरस्कार वितरण किया जाने लगा। तो खिलाड़ियों के द्वारा पुरस्कार लेने के बाद अचानक खेल प्रशिक्षक राम का नाम पुकारा गया स्टेज पर। तो राम मंच पर पहुंचा तो जिला अधिकारी रोहन उन्हें देख करके मुस्करा रहे थे, क्योंकि वो बचपन के दोस्त थे और दोनों साथ साथ खेलते थे। क्योंकि जो वो खेल में अच्छा था राम, तो वो उसको पछाड़ भी देता था, तो और वो खेलने में पढ़ाई में अच्छा था रोहन। उसके बाद वे बोले, भाई राम, तुम्हारे खिलाड़ियों की जीत वस्तुतः तुम्हारी ही जीत है, क्योंकि तुमने इतना अच्छा उन्हें प्रशिक्षण दिया है। मुझे याद है खेल में तुम मुझे सदैव हरा देते थे। तब उन्हें वो पुरानी बातें रोहन को याद आने लगी। अब तो वो जिला अधिकारी हो गया, लेकिन जब उस पहली बातें थी, जब पढ़ाई में साथ साथ पढ़ते थे, सहपाठी थे, तो उसने कहा कि खेल में तुम मुझे सदैव हरा देते थे, आज भी तुम्हारी ही जीत हुई है। तो फिर राम क्या कहता है, नहीं नहीं सर नहीं, आपका पद मुझसे बहुत बड़ा है, क्योंकि आप जिला अधिकारी हो। आज वास्तव में आपकी जीत हुई है। यह कहते हुए राम की आंखों में आंसू आ गए और वो मतलब भावुक हो जाता है। और रोहन ने आगे बढ़कर राम को गले लगा लिया और समूचा स्टेडियम उस समय तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा, क्योंकि जब दो बचपन के जो साथी हैं राम और रोहन, इतने दिनों के बाद जब वो मिलते हैं और उन्होंने दोनों ने ही बड़ी उपलब्धि हासिल की है, एक ने खेल में और एक ने पढ़ाई में। तो आपने देखा इस तरह एक लघु कथा का यहाँ पर निर्माण किया गया। तो आपको ये इजीली समझ में आ गया होगा। और भी कुछ लघु कथा के उदाहरण हम आगे और भी आपको देंगे। धन्यवाद।